इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cipzer मेथी कैप्सूल स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए सबसे अच्छा मेथी पूरक है। कई महिलाओं को अपने बच्चों को स्तनपान कराने के लिए पर्याप्त दूध का उत्पादन करने में कठिनाई होती है और यह उनके बच्चों के लिए खतरनाक हो सकता है, क्योंकि अगर उन्हें अपनी भूख मिटाने के लिए पर्याप्त दूध नहीं मिलता है तो उन्हें कुपोषण का सामना करना पड़ सकता है। यह उत्पाद मेथी के बीज और प्राकृतिक अर्क का अनूठा सूत्रीकरण है, जो स्तनपान कराने वाली माताओं में दूध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए प्रभावी साबित हुआ है। मेथी रक्त शर्करा के स्तर को कम करने और टेस्टोस्टेरोन को बढ़ावा देने में भी फायदेमंद है। यदि किसी का नवजात शिशु है और बच्चे को स्तनपान कराने के लिए पर्याप्त दूध का उत्पादन करने में कठिनाई हो रही है तो Cipzer मेथी कैप्सूल को आजमाने का ये सही समय है। शक्तिशाली कार्बनिक अवयवों से बना एक प्राकृतिक उत्पाद होने के नाते इस कैप्सूल का कोई दुष्प्रभाव नहीं है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये कैप्सूल कोलेस्ट्रॉल के स्तर को संतुलित करता है और खराब पेट और पाचन समस्याओं को शांत करता है। दो, यह मासिक धर्म की ऐंठन को कम करने में सहायता करता है, यकृत के स्वास्थ्य को बनाए रखता है और गुर्दे के स्वास्थ्य का समर्थन करता है। तीन, स्तनपान कराने वाली माताओं में दूध के उत्पादन में मदद करता है और मांसपेशियों के दर्द से राहत दिलाता है। चार, इस सौ प्रतिशत हर्बल उत्पाद का कोई दुष्प्रभाव नहीं है और ये जी एम पी और अन्य प्रमुख संस्थानों द्वारा प्रमाणित है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।